एक गली, एक छोटी सी गली, ऐसा लगा जैसे वो गली जो है पूरा एक जीवन है हमारा, और उस जीवन की हम संतान हैं। केवल खड़े हैं अकेले वहां पर, खड़े हैं अकेले, कुछ जानते नहीं, कुछ सुझाई नहीं देता, कुछ समझ में नहीं आता, कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या खाना होगा, और खड़े हैं वहां पर परेशान, भूख, परेशानी, खस्ता हालत। और सोचने की बात है कि एक जेब में मुआवजे तंग कर रहा है और दूसरी जेब में सिर्फ एक रेड बुक। विजय, तुम तुम उसका अंदाजा नहीं लगा सकते, सिर्फ एक रेड बुक क्या है जेब में?
अब्दुल कुद्दूस, बात सुन मेरी, एक हद होती है। आप नेशनल नेटवर्क पर हैं, एक तहजीब होती है। आपसे एक पवित्र सवाल किया गया है कि उसका
तुम क्या समझते हो मैंने अपवित्र जवाब दिया है इसका? एक पवित्र कथा की अपवित्र कथा थोड़ी सुनाई जा सकती है।
तो तो तुम चित, तो फिर इस चितराई के चक्कर में क्यों पड़ गए?
क्या हो गया है तुम्हारा ज्ञान कैसे चला गया है? हाँ, कौन था जिसने हमें कहा कि तुम एक सैरंगी आदमी हो, न तुम नैरंगी हो न तुम सैरंगी हो, बजरंगी तो तुम हो ही नहीं सकते।
मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, अब पैमाना छलकने वाला है, क्योंकि मेरे प्रोग्राम
छलका दो पैमानों को, पीते पीते कभी कभी यूं जाम बदल जाते हैं। ये परवाना है शमा मेहमा है एक रात का, दिल की बातें छेड़ दूं दुख है तो बस इस बात का। यहाँ से वहाँ तक जाने में, वहाँ से यहाँ तक आने में, लोग ये कहते हैं जी बंद लिफाफे में भी दिल के पैगाम बदल जाते हैं। तुमने अगर हमारी बात को बदल दिया तो क्या कमाल किया।
जब झगड़े हो रहे थे तुम गुजरात में क्यों नहीं थे?
मैं नहीं था इसीलिए तो झगड़े हो रहे थे।
भाई मेरी जान, मेरे अजीज़, मेरे बुजुर्ग, ये बस इतना बता दे मुझे, तूने पहला मुजस्समा उठाया था तो उससे क्या मतलब है?
मैं मैं बताता हूँ, अभी मैंने बताया नहीं है तुम्हें, ये मैंने इंटरव्यू से पहले तुम्हें कहा था कि पहला मुजस्समा बनाया नहीं, उठाया था।
नहीं,
अब उठाने से लोग क्या समझते हैं कि चोर है, चोरी की है इसने, पाप किया है, अन्याय किया है।
चोरी।
नहीं, ऐसी बात नहीं है।
वो चोरी नहीं थी, खस्ताहाल था, परेशान था, भूख से बिलक रहा था, जेब में मुआवजे था जो तुंग कर रहा था, और दूसरी जेब में सिर्फ एक रेड बुक थी और वो तकलीफ दे रही थी, सिर्फ एक रेड बुक। पूछो क्यों?
नहीं पूछू, नहीं पूछू, तू बता ऐसे।
पूछना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा क्यों? सिलसिला तोड़ देते हो तुम,
लानत इस सिलसिले की।
कड़ी कड़ी तोड़ देते हो।
एक सिंपल सवाल आपसे किया है मैंने।
मैं भी उसका बहुत ही सिंपल जवाब दे रहा हूं कि मुझसे पूछो कि वो रेड बुक क्यों तंग कर रही थी। पूछो विजय, पूछो, जिंदगी में पता नहीं तुम्हें दोबारा मौका मिले ना मिले, पूछो। हम तुमसे कहते हैं पूछो, बाखुदा मोहब्बत के दुश्मन नहीं। पूछो कि वो रेड बुक हमें क्यों तंग कर रही थी।
आर्टिस्ट पागल जरूर होता है, पागल पागल दा पुत्र नहीं होता।
दीवाना भी होता है।
ओए पागल दे पुत्र, मैंने एक सवाल किया है, पहला मुजस्समा कब बनाया? मैं और कुछ सुनना नहीं चाहता, बताएं आप पहला मुजस्समा कब बनाया आपने?
तुम्हारी आंखों में मैं क्रोध देख रहा हूं। सच्चाई का सामना करना बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल। सच बात करनी चाहिए क्योंकि सत्य में विजयते है। रवि याद रखना, हमेशा सत्य में विजयते है।
पता नहीं कि मेरी आंखों में क्या देख रहे हैं। सत्य में भी विजयते है। तुम इश्तहार देखो, मैं देखता हूं इसको। सर,
बहुत भला लगा।
आप मेरे मेहमान हैं
सो तो हैं,
और मेज़बान का ये हक है कि वो मेहमान की इज्जत करे, आओ भगत करे, उसको आंखों को बिठाए। मैंने आपको आंखों पे बिठाया
बड़ा भक्ति भाव है आपका, अगर आपने ऐसा किया है, बड़ा भक्ति भाव है। और ये भक्तिशाली ही लोग करते हैं ये।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद जी।
हाँ
मगर मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि मुझे सिर्फ इतना बता दें कि पहला जो मुजस्समा आपने बनाया वो क्या था, वो आपने शुरू किया था जी, क्योंकि Program ख़त्म होने थोड़ी देर रह गई है।
हाँ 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 सही है। हाँ हाँ बताते हैं, बताते हैं आपको, बताते हैं आपको। बात क्या हो रही थी कि हम एक गली में खड़े हुए थे। एक गली, कलयुग, कलयुग था, एक हाहाकार मची हुई थी, भूख प्यास परेशानी, समय बीता जा रहा था, समय बीता जा रहा था। हम वहाँ खड़े थे, ऐसा लग रहा था जैसे हम कई युगों से यहाँ खड़े हैं। केवल भूख सता रही थी। अब क्या होता है, ऐसी चीज़ में ज्ञान होता है, कुछ चीज़ों का ज्ञान होता है।
अब क्या देखते हैं, उसी परेशानी में एक बालक खड़ा हुआ है, एक गाय वहाँ से आती है। अब गाय की चाल में एक वक़ार है, उसकी आँखों में एक क्रोध है।
बैल होगा, गाय थी बैल था?
गाय थी,
अच्छा,
हमें ठीक से याद नहीं है क्योंकि अंधेरा था वहाँ गली में,
हाँ, सामने से आई थी तो गाय होगी।
अंधेरा था, अंधेरा था, ठीक याद दिलाया तुमने, अंधेरा था।
अच्छा
न पीने को पानी था, न खाने को कुछ रोटी थी, न रोशनी थी, बस एक दिया था कि जो टिमटिमाए जाता था। और उस टिमटिमाते हुए रोशनी में हमने क्या देखा कि एक गाय आ रही है। अब चाहे तुम उसे बैल समझ लो या गाय, ये हम तुम पे, तुम पे छोड़ते हैं, चलो माने लेते हैं गाय आ रही थी।
नहीं, गाय अगर सामने से आ रही थी तो गाय होगी।
अब वो आती है और हम रुक जाते हैं, वो हमें देखती है, हम उसे देखते हैं। अब हम दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं, उसकी आंखों में क्रोध है, मेरी आंखों में भूख है और कुछ करने की प्रेरणा है एक। अब क्या देखते हैं कि अचानक गाय ने अपना रुख मोड़ा और अपनी पूंछ हमारी ओर की, और फिर उसने जी भर के किया गोबर
आप पर,
ज़मीन पर।
ज़मीन पर।
तसलसुल तोड़ देते हो विजय, तसलसुल तोड़ देते हो तुम। तो अब क्या हुआ कि गा, गाय ने जी भर के किया।
तो गोबर,
सुनो मेरी बात, आर्टिस्टिक बात कर रहा हूं मैं, आर्टिस्टिक बात कर रहा हूं जो हर एक के समझ में सुने।
मेरी बात भी सुनो। ओके ठीक है, करें। अबे गोबर का जिक्र कर रहा है, इसमें आर्टिस्ट कहां से बन गया?
यही तो, यही तो बिपता है, यही तो बिपता है। इसी बिपता को सुनो, ज्ञान लो, ज्ञान लो, सीख लो कुछ।
अब सिर्फ एक ऐप पर मिले सब कुछ। ARY के तमाम चैनल्स लाइव सिर्फ एक सुपर ऐप पर। ARY ज़ैप अभी डाउनलोड करें। फ्री HD लाइव स्ट्रीमिंग के लिए अभी ARY ज़ैप डाउनलोड करें या फिर अपने पीसी और लैपटॉप पर विजिट करें ARYZap.com।